नमस्ते, आईए सुनते हैं कथा समराठ मुईशी प्रेम चंद की लिखी कहानी सद्गती दुखी चमार द्वार पर जाडू लगा रहा था और उसकी पतनी जुरिया घर को गुबर से लीप रही थी दोनों अपने अपने काम से फुर्सत पा चुके तो चमारिन ने कहा तो जाके पंडिक बाबा से कहा आओ ना ऐसा ना हो कि कहीं चले जाएं दुखी हाँ जाता हूं लेकिन यह तो सोच बैठेंगे किस चीज़ पर जुरिया कहीं से खटिया न मिल जाएगी ठकुराने से मांग लाना दुखी तू तो कभी कभी ऐसी बात कह देती है कि देह जल जाती है ठकुराने वाले मुझे खटिया देंगे आग तक तो घर से निकलती नहीं खटिया देंगे कैथाने में जाकर एक लोटा पानी मांगू तो न मिले बला खटिया कौन देगा हमारे उपले सेंठे पैठेंगी नहीं देखते नहीं कितने नेम धरम से रहते हैं दुखी ने जरात चिन्तित होकर कहा हाँ यह बात तु है महुए के पत्ते तोड़कर एक पत्तल बना लूँ तो ठीक हो जाए पत्तल में बड़े बड़े आदमी खाते हैं वह पवित्तर है ला तू डंडा पत् थाली भी फूते बावा थाली उठाकर पटग देंगे उनको बड़ी जल्दी किरोध चड़ाता है किरोध मैं पंडिताइन तक को छोडते नहीं लड़के को ऐसा पीटा कि आज तक तूटा हाथ लिए फिरता है पत्तल में सीधा भी देना हाँ मुदा तू छूना मत जूरी गौंड की लड़की को लेकर साहा की दुकान से सब चीजन लियाना सीधा भरपूर हूँ सेर भर अटा आधा सेर चावल पाव भर दाल आधभाव घी नोन हल्दी और पत्तल में एक किनारे चार आने पैसी रख देना गौंड की लड़की न मिले तो भुर्चिन के हाथ पे जोड लेना तू कुछ मत चुना नहीं तो गजब हो जाए इन बातों को ताकीद करके दुखी ने लकड़ी उठाई और घास का एक बड़ा सा गठा लेकर पंडिची से अर्च करने चला खाली हात बाबाजी की सिवा में कैसे जाता नजराने के लिए उसके पास घास की सिव और क्या था उसे खाली हात देखकर तो बावा दूर ही से दुख कारती पंडित खासी राम इश्वर के परमभक्त थी नीन्ट खुलते ही इश्व पासन में लग जाते मूं हात धोते आठ पचते तब असली पूजा शुरू होती जिसका पहला भाग भंग की तयारी था उसक थी फिर छाती पर भाहों पर चंदन की गोल-गोल मुद्रिकाएं बनाते फिर ठाकुर जी की मूर्थी निकाल कर उसे नहलाते चंदन लगाते फूल चड़ाते आरती करते घंटे बजाते दस बचते बचते वैपूजन से उठते और भंग छान कर बाहर आते तब तक तो दो चार जजमान द्वार पर आ जाते इशो पासन का ततकाल फल मिल जाता यही उनकी खेती थी आज वैपूजन ग्रह से निकले तो देखा दुखी चमार घास का एक गठा लिये बैठा है दुखी उन्हें देखते ही उठ खड़ा हुआ और उन्हें साश्टांग दंडवत करकी हाथ बांद कर खड़ा हुआ वै तेजास्य मूर्ती देखकर उसका हिर्दै श्रधा से परिपून हो गया कितने दिव्य मूर्ती थी छोटा सा गोल मटोल आदमी चिकना सिर फूले गाल रम्मतेज से प्रदीप्त आखें रोली और चंदन देवताओं की प्रतिभा पतान कर रही थी दुखी को लेकर श्री मुक से बोले आज कैसे चला रहे दुखिया दुखी ने सिर जुका कर कहा बिटिया की सगाई कर रहा हूं माराज कुछ साइद सगुन विचानना है कब मर्जी होगी घासी आज मुझे छुट्टी नहीं हाँ सांच तक आ जाऊंगा दुखी नहीं माराज जल्दी मर्जी हो जाए सब सामान ठेक कर आया हूं यह घास कहां रख दूँ घासी इसे गाय के सामने डाल दे और जरा ज़ाडू लेकर द्वार तो साफ कर दे यह बैठक भी कई दिन से लीपी नहीं गई उसे भी गोबर से लीप दे तब तक मैं भोजन कर द्वार पर ज़ाडू लगाई बैठक को गोबर से लीपा तब तक बारह बज गए पंडीची भोजन करने चले गए दुखी ने सुबह से कुछ नहीं खाया था उसे भी जोर की भूक लगी पर वहां खाने को क्या धरा था घर यहां से मिल भर था वहां खाने चला जाए तो पंडीची बिगड जाए बेचारे ने भूक दवाई और लकडी फाड़ने लगा लकडी की मोटी से गाठ थी जिस पर पहले कितने ही भक्तों ने अपना जोर आजमा लिया था वैं उसी दमखम के साथ लोहे से लोहा लेने के लिए तैयार थी दुखी घास छील कर बाजार ले जाता था लकडी चीरने का उसे अभ्यास न था घास उसके खुर्पे की सामने सिर जुका देती थी यहां कस कस कर कुलाडी का भरपूर हाथ लगा था पर उस घांठ पर निशान तक न पड़ता था कुलाडी उलट उलट जाती पसीने में तर था हांफता था ठक कर बैट पिर उठता था, आखों तले अंधेरा हो रहा था, तितलियां उड़ रही थी, फिर भी अपना काम किये जाता था, सिर में चपकर आ रहे थे, अगर एक चिलम तमाकु पीने को मिल जाती, तो शायद कुछ ताकत आती, उसने सोचा, यहाँ चिलम और तमाकु कहां मिलेगी, ब् नीच जातों की तरह तमाकु थोड़े ही पीते हैं, सहसा उसे याद आया कि गाउं में एक गोण रहता है, उसके यहाँ जरूर चिलम तमाकु होगी, तुरंत उसकी घर दोड़ा, खैर महनत सफल हुई, उसने तमाकु भी दी और चिलम भी, पर आग वहा ना थी, दुखी न कहा, आग की चिंता न करो भाई, मैं आता हूँ, पंडिची के घर से मांग लूँगा, वहाँ तो अभी रसुई बन ही रही थी, यह कहता हूँ आवे दोनों चीजें लेकर चला आया, और पंडिची के घर में बरोठे के द्वार पर खड़ा ओकर बोला, मालिक, रचिक आग आग मिल जाये तो चेलम पी ले, पंडिची भोजन कर रहे थे, पंडिताईन ने पूछा, यह कौन आदमी आग मांग रहा है, पंडित, अरे वही सचुरा दुखिया चमार है, कहा है थोड़ी सी लकडी चीर दे, आग तो है दे दो, पंडिताईन ने भवे चड़ा कर कहा, तुमें तो जैसे पोथी पत्रों की फेर में धरम करम किसी बात की सुधी ही नहीं गई, चमार हो, धोबी हो, पासी हो, मुँ उठाए, घर में चलाए, हिंदू का घर नहुआ, कोई सराय हुई, कह दो दाड़ी जार से चला जाए, नहीं तो इसी लुआठी से मुँ जुलस आग मांगने चले हैं, पंडित जी ने उन्हें समझा कर कहा, भीतर आगया तो क्या हुआ, तुमारी कोई चीज तो नहीं चुई, धर्ती पवित्तर है, जरासी आग दे क्यों नहीं देती, काम तो हमारा ही कर रहा है, कोई लानिया यही लकड़ी फारता तो कम से कम चार आने लेता, पंडित आइन ने गरज कर कहा, वे घर में आया क्यों, पंडित ने हार कर कहा, ससुरे का अभाग था और क्या, पंडित आइन अच्छा, इस बख़त तो आग दिये देती हूं, लेकिन फिर जो इस तरह कोई घर में आएगा तो उसका मूह ही जला दूंगी, दुखी क तो संसार पूजता है, तभी तो इतना मान है, भर चमार थोड़े ही है, इसी गाउं में बुरा हो गया, मगर मुझे इतनी अकल भी ना आई, इसलिए जब पंडित आइन आग लेकर निकली, तो वे मानो स्वर्ग का वरदान पा गया, दोनों हाथ जोड़कर जमिन पर माथा पंडिताइन माता, मुझे से बड़ी भूल हुई कि घर में चला आया, चमार की अकल ही तो ठहरी, इतने मूरक ना होते तो लाथ क्यों खाते, पंडिताइन चिम्टे से पकड़ कर आग लाईन थी, पांच हाथ की दूरी से घूंगट की आर से दुखी की तरफ आग फैंकी, आग की बड़ी सी चिनकारी दुखी के सिर पर पड़ गई, जल्दी से पीछे हट कर सिर को जूटे देने लगा, उसके मन ने कहा, त्या है एक पवित्तर ब्राम्मन के घर को अपवित्तर करने का फल है, भगवान ने कितनी जल्दी फल दे दिया, इसी से तो संसार पंडितो से डरता है, और सब के रुपए मारे जाते हैं, भ्राम्मन के रुपए भला कोई मार ले, तो घर भर का सत्या नाश हो जाए, पाव गल गल कर गिरने लगें, बाहर आकर उसने चिलंपी और फिर कुलहडी लेकर जुट गया, खट खट की आवाज आने लगी, उस पर आग को व्यवारिक शेत्र से समझ कर पूछा, रोठियां हैं, पंडिता इन दो चार बच जाएंगी, पंडित, दो चार रोठियों में क्या होगा, चमार है, कम से कम सेर भर चड़ा जाएगा, पंडिता इन कानों पर हाथ रख कर बूली, अरे बापरे, सेर भर, तो फिर रहने द पंडित जी ने अब शेर बन कर कहा, कुछ भूसी चोकर हो, तो आटे में मिला कर दोठो लिट ठोंक दो, सालेख पेट भर जाएगा, पतली रोठियों से नीचों का पेट नहीं भरता, इन्हें तो जुआर का लिट चाहिए, पंडिता इन ने कहा, अब जाने भी दो, में कौन मरे, दुखी ने चिलम पीकर फिर कुलाडी समाली, दम लेने से जरा हाथों में ताकत आ गई थी, कोई आद घंटे तक फिर कुलाडी चलाता रहा, फिर बेदम होकर वहीं सिर पकड़ के पैठ गया, इतने में गौण आ गया, बोला, क्यों जान देते हो बूडे दा जाके मांगते क्यों नहीं, दुखी कैसी बात करते हो चिखुरी, भ्राम्मन की रोटी हमको पचेगी, गौण पचने को पच जाएगी, पहले मिले तो, मूछों पर ताव देकर भोजन किया और आराम से सोए, तुम्हें लकड़ी फाड़ने का हुक्म लगा दिया, जमीधा भी कुछ खाने को देता है, हाकिम भी बेगार लेता है, तो थोड़ी बहुत मजदूरी दे देता है, यह उनसे भी बढ़ गए, उस पर धर्मात्मा बनते हैं, दुखी, धीरे धीरे बोलो भाई, कहीं सुन लें तो आफत आ जाए, यह कहकर दुखी फिर समल पड़ा, और चिखुरी को उस पर दया आई, आकर कुलाडी उसके हाथ से छीन ली, और कोई आद घंटे खुब कस कस कर कुलाडी चलाई, पर गांट में एक दरार भी न पड़ी, तब उसने कुलाडी फैक दी, और यह कहकर चला गया, तो मारे फाड़े यह न फटेगी, जान भले निकल दुखी सोचने लगा, बाबा ने यह गांट कहां रख छोड़ी थी कि फाड़े नहीं फटती, कहीं दरार तक तो पड़ती नहीं, मैं कब तक इसे चीरता रहूँगा, अभी घर पर सो काम पड़े हैं, कार परोजन का घर है, एक नएक चीज घटी ही रहती है, पर इन्हें इसकी क्या चिंता, चलूँ जब तक भूसा ही उठालाओं, कह दूँगा बाबा, आज तो लकड़ी नहीं फटी, कल आकर फाड़ दूँगा, उसने जववा उठाया और भूसा ढोने लगा, खलिहान यहां से दो फरलांग से कम न था, अगर जववा खूब भर भर कर लाता तो काम जल्द खत्म हो जाता, लेकिन फिर जववे को उठाता कौन, अकेला भरा हुआ जववा उससे न उठ सकता था, इसलिए थोड़ा थोड़ा लाता था, चार बजे कहीं भूसा खत्म हुआ, पंडी जी की नींद भी खुली, मूम हाथ दोया, पान खाया, और बाहर नि उस पर सो रहा है, उठा ले कुलाडी और लकडी फार डाल, तुससे जरासी लकडी नहीं फटती, फिर साइथ भी बैसी निकलेगी, मुझे दोश मत देना, इसी से कहाया कि नीच के घर में खाने को हुआ, और उसकी आँख बदली, दुखी ने फिर कुलाडी उठाई, जो दूबा जाता था, पर दिल को समझा कर उठा, पंडित हैं, कहीं साइथ ठीक न विचाने, तो फिर सत्या नाश ही हो जाए, तभी तुसंसार में इतना मान है, साइथ ही का तुसब खेल है, जिसे चाहें बिगार दे, पंडित जी गांट के पास आकर खड़े हुगए, और ब खटा ही चाहती है, दे उसी दरार में, दुखी अपने होश में ना था, न जाने कौन सी गुप्त शक्ती उसके हाथों को चला रही थी, वे ठकन, भूख, गमजोरी, सब मानू भाग गई, उसे अपने बाहुबल पर स्वयम आश्चरे हो रहा था, एक एक चोट बजर की तर खाकर गिर पड़ा, भूका प्यासा, ठका हुआ शरीर जवाब दे गया, पंडित जी ने पुकारा, उठके दो-चार हाथ और लगा दे, पतली-पतली चैलियां हो जाएं, दुखी न उठा, उन्होंने भी अब उसे दिक करना उचित न समझा, पंडित जी ने भीतर जाकर बूटी छाने, शौच गए, स्नान किया, और पंडिताई बाना पहन कर बाहर निकली, दुखी अभी तक वहीं पड़ा हुआ था, जोर से बुकारा, अरे क्या पड़े ही रहोगे दुखी, चलो तुमारे ही घर चल रहा हूँ, सब सामान ठीक ठाक है न, दुखी फिर न उठ अब पंडित ची को कुछ शंका हुई, पास जाकर देखा, तो दुखी अकड़ा पड़ा हुआ था, बदैवास होकर भागे, और पंडिताईन से बोले, दुखिया तो जैसे मर गया, पंडिताईन हाक बका कर बोली, वे तो अभी लगड़ी चीर रहा था न, पंडित हाँ ल राममणों की ही पस्ती थी, केवल एक घर गौंड का था, लोगों ने उधर का रास्ता छोड़ दिया, कुए का रास्ता उधर ही से था, पानी कैसे भरा जाए, चमार की लाश के पास से होकर पानी भरने कौन जाए, एक बुढ़िया ने पंडित ची से कहा, अब मुर्दा फ पंडित होंगे तो अपने घर के होंगे, लाश उठाओगे तो तुम भी पकड़े जाओगे, इसके बाद ही पंडित जी पहुँचे, पर चमरोने का कोई आदमी लाश उठा लाने को तयार न हुआ, हाँ, दुखिक इस्त्री और कन्या दोनों हाय हाय करती वहाँ चली, और पंडित जी के द्वार पर आकर सिर्फ पीट पीट कर रोने लगी, उनके साथ दस पांच और चमारी ने थी, कोई रोती थी, कोई समझाती थी, पर चमार एक भी न था, पंडित जी ने चमारों को बहुत धमकाया, समझाया, मिन्नत की, पर चमारों के दिल पर पुलिस का और भ्राम मर्चमार की लाश कैसे उठाते, भला ऐसा किसी शास्तर पुराण में लिखा है, कहीं कोई दिखा दे, पंडित आयन ने जुंचला कर कहा, इन डायनों दे तो खोपड़ी चाट डाली, सभों का गला भी नहीं थकता, पंडित ने कहा, रोने दो चुड़ेलों को क अब तक रोएंगी, जीता था, तो कोई बात न पूचता था, मर गया, तो कोला हल मचाने के लिए सब की सवा पहुंचीं, पंडित आयन, जमार का रोना मनहूस है, पंडित, हाँ, बहुत मनहूस, पंडित आयन, अभी से दुरगंद उठने लगी, पंडित, चमार था ससुर भी कोई चमार ना आया, चमारी ने भी रोप बिटकर चली गई, दुरगंद कुछ-कुछ फैलने लगी, पंडित जी ने एक रसी निकाली, उसका फंडा बनाकर मुर्दे के पैर में डाला, और फंडे को खींच कर कस दिया, अभी कुछ-कुछ धुंदला था, पंडित जी रसी पकड़ कर लाश को घसीटना शुरू किया, और गाउं के बाहर घसीट ले गए, वहां से आकर तुरंत इसनान किया, दुरगा पाट पड़ा और घर में गंगाजल छिड़का, उधर दुखी की लाश को खेत में गीदर और गिद्ध, कुत्ते और कवई, नौच रहे थ अभी आप सुन रहे थे प्रेमचंद की लिखी कहाने सद्गती